नमस्ते दोस्तों, आज हम एक बहुत अच्छी चीज़ जानने वाले हैं कि अकबरनामा और आईन अकबरी में क्या अंतर है। ठीक है, कई जगह पर हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि अकबरनामा अलग रचना है, आईन अकबरी अलग रचना है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये अबुल फजल के द्वारा लिखी गई रचनाएं हैं। देखिए हम इसको पढ़ते हैं, इसमें सब लिखा है बिल्कुल सही सही, एनसीईआरटी से लिए गया है ये पेज। अकबर ने सॉरी अकबर ने अपने करीबी मित्र और दरबारी अबुल फजल को आदेश दिया कि वह उसके शासनकाल का इतिहास लिखे। ठीक है, अबुल फजल उसके नौरत्न में शामिल था और अबुल फजल का एक और भाई था जो कि था फैजी। अबुल फजल का भाई फैजी भी उनके नौरत्न में शामिल था। अबुल फजल ने यह इतिहास तीन जिल्दों में लिखा है। इसका शीर्षक है अकबरनामा। पहली जिल्द में अकबर के पूर्वजों का बयान है। ठीक है, अकबर के जो एंसेस्टर हुए हैं, पूर्वज हुए हैं जो हुमायूं, बाबर और वगैरह जो तैमूर वगैरह तक थे, उनका बयान मतलब उनके बारे में दिया है। दूसरी अकबर के शासनकाल की घटनाओं का विवरण देती है। तीसरी जल्द में आईने अकबरी है। तीसरी जल्द का नाम है आईने अकबरी। ठीक है, इसके तीन पार्ट थे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। पूरी का नाम है अकबरनामा और केवल तीसरी का नाम है आईने अकबरी। आईने अकबरी में मेन अकबर का वर्णन है। ठीक है, मतलब अकबर के प्रशासन का वर्णन है, अकबर एक घराने का वर्णन है, उसकी सेना, राजस्व और साम्राज्य के भूगोल, मतलब कि उनका साम्राज्य कितने में फैला था, उनका एरिया कितना था, उसका वर्णन है। इसमें समकालीन भारत के लोगों की परंपराओं और संस्कृतियों का भी वर्णन है, परंपरा और संस्कृति का भी विस्तृत वर्णन है। आईने अकबरी का सबसे रोचक आयाम है। ठीक है, आईने अकबरी मतलब तीनों में सबसे रोचक आयाम है, मतलब सबसे रोचक उसी में पेश किया गया है। विविध प्रकार की चीज़ों, फसला, पैदावार, कीमतों और राजस्व का सांख्यिकी विवरण, मतलब कि आंकड़ों के अनुसार फसलों का, पैदावार का और कीमत क्या थी, उसमें मजदूरी क्या थी और राजस्व का विवरण दिया है। ठीक है, तो इस तरह आप आईने अकबरी और अकबर मतलब आईने अकबरी और अकबरनामा में डिफरेंस समझ गए होंगे। ये अकबरनामा एक रचना है जिसको तीन पार्ट में बांटा गया है। पहले पार्ट में अकबर के पूर्वजों का, दूसरे पार्ट में अकबर के शासनकाल की घटनाओं का वर्णन और तीसरे में अकबर के प्रशासन का, घराने का, सेना का, राजस्व का और साम्राज्य के भूगोल का वर्णन है। और जो तीसरा पार्ट है उसका नाम है आईने अकबरी और पूरे से कहते हैं अकबरनामा, अबुल फजल ने इसे लिखा है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत क्लियर हो गया होगा। धन्यवाद। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को ख़त्म करता हूँ।